जय माता दी। कैसे हैं सब लोग? उम्मीद करते हैं कि सभी अपने घरों में अच्छे होंगे और सबके नवरात्रि बहुत शुभ होंगे। तो आज नवरात्रि की दुर्गा अष्टमी के ऊपर दुर्गा माता की कहानी कथा लेकर हम आपके साथ आए हैं। जिस तरह से दुर्गा सप्तमी के दिन जो है दुर्गा सप्तशती कब्ज पाठ पढ़ने का लाभदायक महत्व होता है, उसी तरह दुर्गा अष्टमी के दिन अगर हम दुर्गा अष्टमी दुर्गा माँ की कथा सुनते हैं तो उसका भी हमें वैसे ही महत्व और लाभ मिलता है। इसीलिए दुर्गा अष्टमी के दिन महामाई की ये कथा का बहुत अधिक महत्व है। तो वही कथा आज हम आपके साथ शेयर करेंगे इस वीडियो में। तो आगे बढ़ने से पहले अगर आपने वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा ताकि आपको सारी नोटिफिकेशंस मिलती रहे और इसी तरह से जुड़े रहें आप हमारे चैनल के साथ। तो दुर्गा अष्टमी के दिन माता की कथा का बहुत महत्व होता है और इसी तरह नवरात्रों की जो नवमी होती है उस दिन अगर आप माता के व्रत रख रहे हो तो नवमी के दिन आप कंजके पूजने के बाद ही भोग करके अपने व्रत संपूर्ण करते हैं, जिससे माता प्रसन्न होती है। पौराणिक कथा के अनुसार दुर्गा अष्टमी के दिन की यह मान्यता है कि दुर्गम नामक क्रूर राक्षस था, जिसकी जो है बहुत ही ज़्यादा जो क्रूरता थी वो तीनों लोकों में बढ़ रही थी और उसकी क्रूरता से तंग आकर देवताओं ने अपना स्वर्ग लोक छोड़कर कैलाश पर्वत पर आ गए थे भगवान शिव के चरणों में, क्योंकि दुर्गम राक्षस को ये वरदान मिला हुआ था कि उसको कोई भी देवता नहीं मार सकता है। तो देवताओं का जो है कोई भी प्रहार जो था उस पर असर नहीं कर रहा था और उसकी क्रूरता दिन पर दिन बढ़ती जा रही थी, जिससे सब देवता परेशान हो गए और भगवान भोलेनाथ के चरणों में आ गए। अपनी रक्षा के लिए भगवान भोलेनाथ से प्रार्थना करने लगे। तो तीनों देवता मतलब त्रिदेव आप भी जानते हैं, ब्रह्मा विष्णु महेश, तीनों देवों की शक्तियों को मिलाकर माता दुर्गा को एक शक्तिशाली अस्त्र दिया गया था। उसी दिन माता दुर्गा का दुर्गा अष्टमी वाले दिन जन्म हुआ था और वो उस शक्तिशाली अस्त्र से ही माता दुर्गा ने दुर्गम राक्षस का जो है वध किया था। तब से दुर्गा अष्टमी का बहुत अधिक महत्व माना जाता है नवरात्रों में। इसी दिन माँ दुर्गा की जो है जन्म हुआ था, उत्पत्ति हुई थी और इसी दिन को विशेष रूप से शस्त्र पूजा का दिन माना जाता है, क्योंकि एक विशेष शस्त्र जो त्रिदेवों ने माता दुर्गा को दिया था, जिससे उन्होंने राक्षस का संहार किया था। आप सभी के नवरात्रि शुभ हो, महामाई सभी पे कृपा बनाए रखे। अगर आपको अच्छा लगा हो तो आप वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और वीडियो को शेयर करना ना भूलिएगा।